Hello friends, कैसे हैं आप सब। आप सभी का बहुत welcome है s.a. Classes में। दोस्तों, आज हम एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जो कि है right to information act 2005, जिसे हम शॉर्ट में rti कहते हैं। ठीक है, तो आज हम पूरे एक्ट को कवर करने की कोशिश करेंगे, जिसमें मैं आपको इसमें आए amendments के बारे में भी बताऊंगी और ये एक्ट कब आया, ये एक्ट के पीछे का मकसद क्या था, इस एक्ट में क्या क्या चीज़ें आई, हर चीज़ हम लोग डिटेल्स में देखेंगे। और मैं आपको पूरी एक्ट बहुत ही कम टाइम में समझाने की कोशिश करूंगी। इसके साथ आप बहुत ही ध्यान से ये वीडियो देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगी जो कि इस एक्ट से रिलेटेड होगा। ठीक है, तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। सबसे first right to information act जो कि आया था 2005 में, ठीक है, और किस दिन इन्फोर्स्ड हुआ था, किस तारीख को, तो वो था 12 अक्टूबर 2005। ये एक्ट को लाने के पीछे की वजह क्या थी? हर कुछ कोई ना कोई वजह से होता है, बिना वजह कुछ नहीं होता। तो ये एक्ट के पीछे क्या वजह थी? तो ये एक्ट के पीछे की ये वजह थी कि empower Indian citizen, Indian citizen यानी ये फॉरेन नेशनल्स के लिए नहीं है, ये सिर्फ इंडियन सिटीज़न के लिए है। इंडियन सिटीज़न को पावर करने यानी उन लोगों को पावर देने की, किस चीज़ की पावर? इंफॉर्मेशन की पावर, इन्फॉर्म्ड रहने की पावर। मतलब उन्हें हर तरीके की इंफॉर्मेशन मिलनी चाहिए। किससे? पब्लिक अथॉरिटी से। किस लिए, क्यों उन्हें इंफॉर्मेशन मिलनी चाहिए? To promote transparency. Transparency का मतलब होता है पारदर्शिता, यानी हर काम के आगे पीछे क्या हो रहा है वो पता चलता रहे इंडियन सिटीज़न को, और वो लोग इन्फॉर्म्ड रहें, हर बात की जानकारी उन्हें रहे, किस टाइप के काम की, जो भी गवर्नमेंट रिलेटेड काम हो या फिर अदर रिलेटेड काम, तो हर चीज़ की जानकारी और शुद्धता हो काम की, ट्रांसपेरेंसी हो, तो ये बरकरार रखने के लिए ये एक्ट आया था। अब ये एक्ट आने से क्या होगा? सो इस एक्ट को आने से काम थोड़ा स्पीड में होगा और इसके साथ करप्शन भी हटेगा। तो इसीलिए ये एक्ट आया कि इंडियन सिटीज़न को पावर मिले, ताकि वो लोग इन्फॉर्म्ड रह सके, वो जो काम दे रखे हैं, अपील कर रखे हैं, तो वो सब के पीछे क्या स्टेटस चल रहा है ये सब उन्हें पता चलता रहे। ठीक है, सो ये एक्ट अप्लीकेबल है टू होल ऑफ इंडिया। अच्छा, ये जो पहले की वीडियो थी उसमें अमेंडमेंट नहीं था। अमेंडमेंट कब आया? 2019 में। और 2019 के अमेंडमेंट में क्या हुआ? एक्सेप्ट J&K हट गया। मतलब अब ये होल ऑफ इंडिया में अप्लीकेबल है। और ये कब आया? तो ये 2019 के अमेंडमेंट में ये हुआ कि अब ये एक्ट पूरे इंडिया में अप्लीकेबल है, जम्मू एंड कश्मीर भी इंक्लूडेड है। Applicable to all public authority, सारे पब्लिक अथॉरिटी पे ये अप्लीकेबल है। पब्लिक अथॉरिटी क्या होती है वो हम आगे देखेंगे पूरे एकदम डिटेल्स में।
फिर ऑब्जेक्ट, इस एक्ट को लाने के पीछे ऑब्जेक्ट क्या है? तो जैसा कि मैंने आपको बताया, ट्रांसपेरेंसी यानी कि पारदर्शिता, शुद्धता प्लस अकाउंटेबिलिटी। अकाउंटेबिलिटी का मतलब क्या है? जवाबदेही। तो किसको जवाब देना है? नॉर्मल सिटीज़न, इंडियन सिटीज़न को जवाब देना है। क्यों? क्योंकि इंडियन सिटीज़न के टैक्स के पैसे से ही सब काम हो रहा है, तो उन्हें जानने का हक है। So accountability to Indian citizen by PA। PA का मतलब क्या है? Public authority. मैंने हर जगह पूरे एक्ट में PA करके लिखा है पब्लिक अथॉरिटी को। अब हम देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस। तो चलिए अब कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस देखते हैं। सबसे पहला डेफिनेशन है इंफॉर्मेशन, जो कि बताया गया है सेक्शन 2F में। सो इंफॉर्मेशन क्या है? तो any material in any form, हर तरह के मटेरियल में, हर तरीके की फॉर्म में इंक्लूड्स क्या क्या आता है इसमें? Records, documents, memos, emails, opinions, advices, press release, circulars, order, logbooks, report, papers, samples, models, data, materials in all electronic form. Physical form का जितना भी रिकॉर्ड्स है वो सब तो आएगा ही, उसके साथ साथ जो मटेरियल इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में है वो भी इंफॉर्मेशन के अंदर आता है। मतलब ये देख रहे हैं आप, हर तरीके, इतने तरीके की चीज़ें इंक्लूडेड हैं इंफॉर्मेशन में, ये सब ही इंफॉर्मेशन है, ठीक है। अब हम बात करते हैं right to information, जो कि है 2J में। सो इसमें क्या है? Information held under PA। PA का मतलब मैंने क्या बताया था? Public authority. Information किसके पास रहेगी? पब्लिक अथॉरिटी के पास। इसमें क्या रहता है? Includes right to inspection, inspection करने का हक। किस चीज़ को इंस्पेक्शन करने का हक? Work, document, records. Right to taking notes, extract copies of documents. Documents के कॉपी ले सकते हैं, कौन ले सकते हैं? इंडियन सिटीजन, ठीक है। Right to information, किस किस चीज़ की इंफॉर्मेशन का राइट है? डिस्क, फ्लॉपी, टेप, वीडियो। वो अलग बात है कि कुछ फीस लगेगी, लेकिन आपको एक्सेस है, आप इन सब चीज़ों का एक्सेस ले सकते हो, ठीक है, कि आप वर्क, डॉक्यूमेंट, रिकॉर्ड को इंस्पेक्शन करो, आप नोट्स लो, एक्सट्रैक्ट लो, कॉपीज ले लो डॉक्यूमेंट्स के, आपके पास सारे डिस्क, फ्लॉपी, टेप, वीडियो, आप इन सब का भी एक्सेस ले सकते हो। Under right to information act के अंदर हमें ये अधिकार मिलता है। आगे अब हम बात करते हैं पब्लिक अथॉरिटी की, जिसे बताया गया है 2H में। पब्लिक अथॉरिटी क्या है? It means authority, body और इंस्टीट्यूशन इस्टेब्लिश्ड बाय। वो सारे अथॉरिटी हों, चाहे कोई बॉडी हो, चाहे इंस्टीट्यूशन हो, बॉडी मतलब बॉडी कॉर्पोरेट कंपनी, इंस्टीट्यूशन हो, कोई भी हो, इस्टेब्लिश्ड बाय, उसे किसने इस्टेब्लिश किया है, या तो कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर या कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा, लॉ अंडर पार्लियामेंट या state legislature, notification by APG। APG का मतलब क्या होता है, अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट। अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट कौन अपॉइंट करता है, तो सेंट्रल के केस में सेंट्रल, स्टेट के केस में स्टेट, यानी जो भी कंपनीज स्टेट के अंदर में है तो उसका एपीजी स्टेट डिसाइड करेगा और जो भी कंपनीज सेंट्रल के अंदर में है उसका एपीजी सेंट्रल की तरफ से डिसाइड किया जाएगा। सो एपीजी मतलब अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट। तो कोई भी अथॉरिटी, बॉडी, इंस्टीट्यूशन अगर कॉन्स्टिट्यूशन द्वारा, पार्लियामेंट द्वारा, स्टेट लेजिस्लेचर द्वारा या एपीजी द्वारा बनाई गई है तो वो पब्लिक अथॉरिटीज़ होंगे, ठीक है। सो पब्लिक अथॉरिटी का क्या काम होता है, इनके पास ही इंफॉर्मेशन होता है, जैसा कि हमने ऊपर में देखा था, यही हमें इंफॉर्मेशन का एक्सेस दे सकते हैं। सो अब आगे कुछ और पॉइंट्स देखते हैं। सम पॉइंट्स क्या है इस पॉइंट्स में, ऑब्लिगेशन ऑफ पब्लिक अथॉरिटी। अभी हमने पब्लिक अथॉरिटी का मतलब देखा, अब हम पब्लिक अथॉरिटी का क्या दायित्व है वो देखते हैं अंडर सेक्शन 4। सो पीए यानी कि पब्लिक अथॉरिटी मेंटेन, पब्लिक अथॉरिटी को मेंटेन करना पड़ेगा रिकॉर्ड्स, कैटलॉग्ड एंड इंडेक्स, जितने भी रिकॉर्ड्स हैं वो पब्लिक अथॉरिटी को मेंटेन करना पड़ेगा। क्यों मेंटेन करना पड़ेगा? क्योंकि कभी भी कोई उनसे लेने आ सकता है। Record should be computerised and accessible, ऐसा रिकॉर्ड बनाना है जो लोग एक्सेस ले पाएँ throughout computer network. Public authority publish info 120 days implementing act, जब से एक्ट लागू हुआ उसके 120 दिन के अंदर में हर पब्लिक अथॉरिटी को इंफॉर्मेशन पब्लिश करनी पड़ेगी। उस इंफॉर्मेशन में क्या क्या चीज़ें रहेंगी, उसमें रहेगा particulars of its organisation and work, उसका ऑर्गेनाइजेशन क्या काम करता है वो सारी जितनी इंपॉर्टेंट चीज़ें बताने की हैं वो, power and duty of its employee, कितने एम्प्लॉय काम कर रहे हैं उनकी क्या पावर ड्यूटी है, नॉर्म्स रूल्स, मंथली रेमुनरेशन, हर एम्प्लॉय को कितने मंथली का रेमुनरेशन यानी कि फ़ीस मिल रहा है, सैलरी मिल रही है, क्या रूल है वहाँ का, ये सब कुछ, एवरी डिटेल्स एक्सेट्रा, जितना भी इंपॉर्टेंट डिटेल्स है वो बताना पड़ेगा, ठीक है। तो ये एक्ट आया क्यों था और स्टेट ऑफ राजस्थान वर्सेस राज नरेन में क्या हुआ था, तो यही वो केस है जिससे ये एक्ट आया। इस केस में क्या बात हुई थी कि राज नरेन चाहता था कि उसे भी एक्सेस मिले, यानी उसे भी राइट टू इन्फॉर्मेशन है, तो इस केस का यही डिसीजन निकला था कि हर किसी को राइट टू एक्सेस है, राइट टू इन्फॉर्मेशन लेने का। ये कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में फंडामेंटल राइट्स के अंदर में आता है, हर किसी को अधिकार है राइट टू इन्फॉर्मेशन का। और freedom of speech and expression article 19 में ये rti आता है। ये मैं आपको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि एमसीक्यू में ये क्वेश्चंस बनते हैं।
दोस्तों नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे designation of public information officer. Her public को इंफॉर्मेशन के लिए एक PIO होता है, पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर, जिसे हम पढ़ते हैं सेक्शन 5 में। सो पब्लिक अथॉरिटी डेजिग्नेट करते हैं PIO को, ठीक है। कहाँ पे? हर यूनिट्स और ऑफिसेस में एक PIO, जितने भी एडमिनिस्ट्रेशन के जितने भी यूनिट्स होते हैं, इस्टेब्लिशमेंट होते हैं, वहाँ पर एक PIO appoint किया जाता है और वो किसके अंडर होता है? पब्लिक अथॉरिटी के अंदर में, ठीक है। सेंट्रल के जो होते हैं वो सेंट्रल के लिए PIO रखेंगे और स्टेट वाले जो होते हैं वो स्टेट के लिए PIO रखेंगे। Each sub divisional level sub district, हर सब डिविजनल लेवल पे, छोटे छोटे लेवल पे भी PIO रहते हैं। ये PIO क्यों रखा जाता है, क्या काम है, वो हम आगे डिस्कस करेंगे। So request for information section 6 and disposal of request section 7 हम देखते हैं। पर्सन सीक इन्फो, जिसे भी इंफॉर्मेशन चाहिए राइटिंग और इलेक्ट्रॉनिकली, या तो लिख के, लिखे हुए फिजिकल में या इलेक्ट्रॉनिक में, PIO यानी कि public information officer prescribed fee paid, वो बता देते हैं कि क्या फ़ी पे करनी है और किस लैंग्वेज में वो इन्फॉर्मेशन मांग सकते हैं, तो कंफर्टेबल लैंग्वेज। कंफर्टेबल लैंग्वेज में क्या है? इंग्लिश, हिंदी और जो भी रीजनल लैंग्वेज होती है वो, और जिस लैंग्वेज में वो इन्फॉर्मेशन मांगेंगे उसी लैंग्वेज में उन्हें रिप्लाई देना पड़ेगा। Then PIO give info within 30 days, PIO को इन्फॉर्मेशन देना पड़ेगा सिटीजन को कितने? 30 दिन के अंदर में। और अगर info related to life and liberty, अगर जीवन और मृत्यु या आज़ादी से रिलेटेड बात हो तो 48 आवर्स के अंदर ही PIO को इन्फॉर्मेशन देना पड़ेगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है MCQ के लिए कि अगर नॉर्मल है तो 30 दिन और लाइफ और लिबर्टी से इंपॉर्टेंट है तो वो 48 आवर्स के अंदर में इन्फॉर्मेशन देना पड़ेगा। If PIO fails, अगर PIO information देने में फेल हो गया तो रिक्वेस्ट डीम्ड रिफ्यूज, रिक्वेस्ट को रिफ्यूज़ माना जाएगा और वो ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा PA को, यानी कि पब्लिक अथॉरिटी को। पब्लिक अथॉरिटी कौन है? इनका हेड, मतलब PIO PA के अंदर होते हैं। सो पब्लिक अथॉरिटी यानी कि PA, इन्हें ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा और 5 दिन के अंदर में ये इन्फॉर्म करेंगे पर्सन को, ठीक है, कि क्या रीज़न है और उन्हें अपील करने को भी कह सकते हैं। नेक्स्ट अब है एग्जेम्प्टेड इंफॉर्मेशन सेक्शन 8 में। इसमें क्या है, हमें ये पता है कि हमें सारी इन्फॉर्मेशन चाहिए, लेकिन कुछ कुछ इन्फॉर्मेशन एग्जेम्प्टेड है, वो हम नहीं ले सकते। क्यों नहीं ले सकते और कौन कौन सी है वो?
जो हमारे देश की सर्वश्रेष्ठता और अखंडता यानी कि ईमानदारी को इफ़ेक्ट करे, ऐसा इन्फॉर्मेशन हम लीक नहीं कर सकते। फिर जो फॉरबिडन हो यानी कि मना हो, कोर्ट ने मना किया हो कि ये इन्फॉर्मेशन पब्लिश नहीं हो सकता वो। फिर डिस्क्लोजर्स ब्रीच पार्लियामेंट या स्टेट लेजिस्लेचर, ऐसे इन्फॉर्मेशन जो पार्लियामेंट या स्टेट लेजिस्लेचर का, स्टेट लॉ का रूल ब्रेक करता हो, ब्रीच करता हो, तो ऐसे इन्फॉर्मेशन। फिर जो कॉन्फिडेंस हो, कॉन्फिडेंशियल हो या फिर सीक्रेट ट्रेड रिलेटेड हो, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी रिलेटेड हो, ये सब एमसीक्यू में आता है। सो इन सब के रिलेटेड इन्फॉर्मेशन हम लोग लीक नहीं कर सकते, हमें नहीं मिल सकता ये इन्फॉर्मेशन। फिर ऐसे इन्फॉर्मेशन जो सिर्फ अवेलेबल ओनली टू कैपेसिटी, मतलब जो पर्सन उसके लायक है सिर्फ उन्हें ही मिल सकता है वो इन्फॉर्मेशन, तो ऐसा इन्फॉर्मेशन सबको नहीं मिल सकता। फिर in confidence of foreign government, foreign government ने कुछ इन्फॉर्मेशन ऐसा है जो कॉन्फिडेंस मतलब कॉन्फिडेंस रखा यानी कि कॉन्फिडेंशियलिटी के अंदर हो। इंडेंजर्ड पर्सन, ऐसा कोई इन्फॉर्मेशन जिससे किसी पर्सन की लाइफ डेंजर में आ जाए। फिर कैबिनेट पेपर्स, कैबिनेट पेपर्स यानी मंत्रियों वगैरह के जो पेपर्स, कुछ इंपॉर्टेंट पेपर्स होते हैं वो। फिर ऐसा इन्फॉर्मेशन जो किसी के कॉपीराइट को इन्फ्रिंज कर दे यानी किसी का कॉपीराइट तोड़ दे, तो ऐसा इन्फॉर्मेशन नहीं आ सकता, नहीं दिया जा सकता। तो ये सब एग्जेम्प्टेड इन्फॉर्मेशन के अंदर में आते हैं।
If info in partially exempted other part shall provided. अगर इंफॉर्मेशन का कुछ पार्ट एग्जेम्प्टेड है तो जो पार्ट एग्जेम्प्टेड नहीं है एटलीस्ट वो बताना पड़ेगा। एक्सक्लूडेड एजेंसी अंडर सेक्शन 24, कौन कौन सी एजेंसी एक्सक्लूडेड है? तो इंटेलिजेंस, सिक्योरिटी जो कि स्केड्यूल 2 में बताया गया है, IB, raw, CBI, CID, BSF, CRPC, NSG, Assam Rifles, Indo Tibetan Border Police, Narcotics Control Bureau. So इन सब की इन्फॉर्मेशन नहीं बताई जा सकती। क्यों नहीं बताया जा सकती ये आप भी अच्छे से जानते हैं। इन्फो रिलेटेड ह्यूमन राइट्स, अगर ह्यूमन राइट रिलेटेड या फिर करप्शन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन हो तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट को बतानी पड़ेगी विद इन 45 डेज। फिर नेक्स्ट है इंफॉर्मेशन कमीशन सेक्शन 18 में, मैं इसके बारे में डिटेल्स में आपको बताऊंगी। सो इंफॉर्मेशन कमीशन 18 में क्या बताया गया है, इंक्वायरी इनटू अबव मैटर्स। अगर इन सब के बारे में इंक्वायरी चाहिए तो इनके पास, इंफॉर्मेशन कमीशन के पास सेम पावर है एज सिविल कोर्ट। जो पावर सिविल कोर्ट के पास है वही इंफॉर्मेशन कमीशन के पास पावर है। और ये कैसे बनता है, तो ये प्रेसिडेंट और गवर्नर को मिलाकर बनता है। कैसे बनता है मैं अभी आपको बताऊंगी। फिर हम बात करते हैं अपील की। सो अपील कैसे कर सकते हैं? सो अपील हम कर सकते हैं पहले 30 days officer of senior rank या PIO को, और 30 दिन के अंदर अगर हमने अपना पहला अपील किया तो ठीक है। अगर हम किसी वजह से अपील नहीं कर पाए, लेट हो गया, तो हम 45 डेज़ तक हमें छूट मिल सकती है। और सेकंड, जैसे हमने अपना फर्स्ट अपील किया उसके बाद अगर कुछ डिसीजन आया तो हम अपना सेकंड अपील कब कर सकते हैं, 90 डेज़ के अंदर में कमीशन को। पहला अपील हम PIO को करेंगे और सेकंड अपील हम इंफॉर्मेशन कमीशन को करेंगे। कितने दिन के अंदर में, फर्स्ट डिसीजन आने के 90 डेज़ के अंदर में।
फिर पेनल्टी सेक्शन देखें तो पेनल्टी कितनी है, per day ₹250 subject to maximum 25,000 to PIO, यानी पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर अगर इंफॉर्मेशन नहीं देता है टाइम पे तो उसकी सज़ा होगी या तो 250 रुपये, जो कि मैक्सिमम 25,000 तक जा सकता है। और इसमें एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि जो इन्फॉर्मेशन हम लेते हैं 6 सबसेक्शन 1 में बताया गया है, उसकी फ़ीस है 10 रुपये में। Word can not contain more than 500 words, 500 word से ज़्यादा नहीं एक साथ में हम इन्फॉर्मेशन लिख सकते, एक्सक्लूडिंग एनेक्सचर, एनेक्सचर को हटाकर। नेक्स्ट है central information commission under section 12 and 13। So central information commission क्या काम है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफिशियल गैजेट में नोटिफिकेशन देगी और कॉन्स्टिट्यूट करेगी, बनाएगी एक बॉडी जिसका नाम रहेगा सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन। ये कौन बनाएगी? सेंट्रल गवर्नमेंट बनाएगी। It consist of, ये किन लोगों से भरा हुआ रहेगा? So chief central information commissioner और दूसरा central information commissioner, not more than 10, 10 लोगों से ज़्यादा नहीं, एक होगा चीफ और एक होंगे नॉर्मल 10 लोग। कमिश्नर्स अपॉइंटेड बाय प्रेसिडेंट, ये जो कमिश्नर है यहाँ पे ये दो, यानी कि यहाँ 10 और यहाँ एक, टोटल 11 मेंबर्स, तो इन्हें कौन अपॉइंट करेगा? प्रेसिडेंट अपॉइंट करेंगे ऑन रिकमेंडेशन ऑफ कमिटी। एक कमिटी बनेगी इसी के लिए और वो रिकमेंड करेगी, तब प्रेसिडेंट इन दोनों को अपॉइंट करेंगे। वो कमिटी कैसे बनेगी? तो यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर चेयरपर्सन बनेंगे और कोई अपोजिशन पार्टी, जो इस टाइम की अपोजिशन पार्टी होगी उसके लीडर लोकसभा के लीडर होंगे, वो एक मेंबर होंगे वहाँ पर, और यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर जो पीएम ने अपॉइंट किया है उसके एक मेंबर होंगे। तो ये सारे मिलकर कमेटी बनाएंगे और वो कमेटी इन दोनों मेंबर को चूज़ करेगी, प्रेसिडेंट के हेल्प से अपॉइंट किया जाएगा। और ये होल्ड करेंगे office 5 years the day enter office, जिस दिन से ऑफिस में इंटर किया तब से 5 साल तक, या फिर 65 साल की उनकी उम्र हो जाए, इन दोनों में जो जल्दी होगा तब तक वो ऑफिस को होल्ड करेंगे। और इनकी हेड क्वार्टर कहाँ होगी? तो वो दिल्ली में होगी या फिर अदर प्लेस, जैसे भी सब लोग मिलके डिसाइड करें, ठीक है। मेन हेड क्वार्टर दिल्ली में होगी और अदर प्लेसेस में भी हो सकती है। सो दोस्तों ये था CIC यानी सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन। ये मैंने आपको इसलिए बताया क्योंकि MCQ में बहुत ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब हम चलते हैं स्टेट इंफॉर्मेशन कमिश्नर की तरफ। अब हम बात करते हैं स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन, जो कि आता है सेक्शन 15 एंड 16 में। तो जैसे CG appoint करती थी नोटिफिकेशन देके ऑफिशियल गैजेट में, वैसे ही स्टेट इंफॉर्मेशन कौन अपॉइंट करेगा? तो सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल वाला सेंट्रल कर रही थी, स्टेट वाला स्टेट गवर्नमेंट करेगी, हर अपने अपने स्टेट के लिए। So state government official gazette में नोटिफिकेशन देके एक बॉडी कॉर्पोरेट बनाएगी जिसका नाम होगा SIC यानी कि स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन। ये किन से भरे होंगे? तो जैसे वो सेंट्रल वाला किससे भरा था? सेंट्रल चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर, तो स्टेट वाला स्टेट चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर से बना होगा। जैसे वहाँ पर state information commissioner, central information commissioner थे, यहाँ पर स्टेट इंफॉर्मेशन कमिश्नर होंगे, not more than 10।
इससे हमें क्या समझ में आ रहा है कि दोनों सेम है, जो सेंट्रल का था उसमें सिर्फ सेंट्रल था और स्टेट वाले में पूरे स्टेट रहेंगे। उसके बाद नेक्स्ट सेम एज CIC, जैसा सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन में था, बस वहाँ पे सेंट्रल को लेकर था, यहाँ पर स्टेट को लेकर होगा। जैसे कि वहाँ पर थे ना कि कमिश्नर लोग बोलेंगे, प्रेसिडेंट जिस तरीके से चूज़ करेंगे, तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर भी सेम कमेटी बनेगी। वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर था तो यहाँ पे चीफ मिनिस्टर होंगे, वहाँ पे ओपोजिशन लोकसभा में था तो यहाँ पर लेजिस्लेटिव असेंबली में होंगे, वहाँ पे यूनियन कैबिनेट बाई PM था, यहाँ पर यूनियन कैबिनेट बाई स्टेट का जो होता है चीफ मिनिस्टर, उससे होंगे। और होल्ड ऑफिस, कितने दिन तक ऑफिस को होल्ड करेंगे, पूरा सेम है। यहाँ पे हेडक्वार्टर क्या होगा, हर स्टेट का अपना अपना हेडक्वार्टर होगा, ठीक है। तो स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन सेंट्रल पूरा सेम है, बस वहाँ सेंट्रल का है, यहाँ स्टेट का है। सो यहाँ पर एक क्वेश्चन है आपके लिए, rti act 2005 का इन्फोर्समेंट डेट क्या है? मैंने आपको वीडियो में बताया है, तो आप मुझे फटाफट कमेंट करके ये बताएं rti act कब आया, कौन से डेट में। अगर आपने कॉन्सेंट्रेट होकर वीडियो देखा है तो आपको पता होगा। और एक डेफिनेशन है जो कि है 2 सबसेक्शन ई में, वो भी हम देखते हैं, जो कि है कंपीटेंट अथॉरिटी। कंपीटेंट अथॉरिटी कौन होती है? तो सुप्रीम कोर्ट के केस में chief justice of India, high court के केस में chief justice of high court, और कॉन्स्टिट्यूशन ने बताया है प्रेसिडेंट और गवर्नर जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से बने हैं वो, और एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंटेड आर्टिकल 239 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन जो बताता है उसके हिसाब से जो एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट हुए हैं, ये सब कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के अंदर में आएंगे। ये मैंने आपको इसलिए बताया क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। और ये जो एक्ट है rti, ये किसके अंदर आता है? तो ये ministry of personnel public grievances pensions के अंदर आता है। प्रोवाइड, ये जितने भी मिनिस्ट्री हैं इन्होंने प्रोवाइड किया है एक RTI portal gateway to be informed. Informed रखने के लिए इन्होंने एक RTI portal gateway बनाया है, जिसे आप लॉगिन करके देख सकते हैं किस तरीके का पोर्टल है और इन्फॉर्मेशन किसका मिले, सारे गवर्नमेंट वर्किंग्स का, इसलिए ये बना है। तो ये किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है? Personnel public grievances and pension का जो मिनिस्ट्री है उसके अंदर में ये आता है। सो दोस्तों ये था पूरा rti का इन्फॉर्मेशन, शॉर्ट में मैंने आपको देने की कोशिश की पूरे एक्ट। आपको कैसी लगी वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो मुझे कमेंट में बताएं और वीडियो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इससे रिलेटेड MCQ और नए एक्ट्स आपको मिलते रहें। और अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मुझे बताएं। Thank you friends.